नमस्कार, आप देख रहे हैं Capital TV, मैं हूं आपके साथ अंशिका और इस वक्त की बड़ी खबर पर हम बात करेंगे जहां सुप्रीम कोर्ट ने पूर्व पुलिस मुंबई पुलिस पूर्व पुलिस कमिश्नर Parambir Singh को राहत दे दी है, जिसके तहत अब महाविकास अघाड़ी सरकार को बड़ा झटका लगा है। सुप्रीम कोर्ट ने साफ तौर पर यह कहा है कि अब Parambir Singh के केस में मुंबई पुलिस या फिर अघाड़ी सरकार की ओर से इस मामले में कोई भी जांच नहीं होगी। इसी मामले पर ज्यादा चर्चा के लिए मेरे साथ जुड़ रहे हैं मेरे सहयोगी युधिष्ठिर। युधिष्ठिर, जिस तरह से महाविकास अघाड़ी सरकार को ये बड़ा झटका लगा है, सुप्रीम कोर्ट ने एक बड़ा फैसला सुनाया Parambir Singh के मामले में, तो किस तरह से अब सरकार इस पर एक्शन लेगी?
देखिए, सुप्रीम कोर्ट ने आज बड़ा फैसला सुनाया है। फैसला के ये नौ मार्च तक नौ मार्च तक के लिए सुनवाई टाल दी गई है। दूसरी बात यह है कि अब जो बड़ी खबर आई है ये है कि जिस तरह से महाराष्ट्र सरकार चाहती थी कि Parambir Singh के मामले की वो जांच करे, तो अब सुप्रीम कोर्ट ने उस पर एक तरह से रोक लगाती है और उससे रोक लगाने से क्या होगा कि गिरफ्तारी पर भी रोक लगी है, क्योंकि उनकी गिरफ्तारी पर लगातार उनकी बात कही जा रही थी कि कब उनकी गिरफ्तारी होगी। Parambir Singh को लेकर बड़ी बड़ी बातें कही जा रही थी और कहीं ना कहीं पॉलिटिकल एंगल आ रहा था, पॉलिटिकल एंगल। और शुरू में तो जिस तरह से अर्नब वाले केस में देखा गया आपने किस तरह से जो है Parambir Singh उछाले गए थे, महाराष्ट्र सरकार भी बहुत वाह वाह कर रही थी, लेकिन अचानक से जब कोई नया मुद्दा आया निकल के तो सारे के सारे जब आंच उसकी आई जो गृहमंत्री है वहाँ के, तो उसके बाद उद्धव सरकार के भी तेवर बदलने लगे। तो कुल मिलाकर अब जो सुप्रीम कोर्ट ने ये फैसला सुनाया है या सुनवाई में जो कुछ भी कहा है, ये महाराष्ट्र सरकार के लिए बहुत बड़ा झटका है, क्योंकि वो चाहती थी कि हम जांच करें, लेकिन Parambir Singh ने एक याचिका में ये कहा था कि महाराष्ट्र सरकार से ये जांच नहीं कराई जाए और या तो सीबीआई से, मतलब सीबीआई से चाह रहे थे कि सीबीआई करे जांच इसकी, लेकिन महाराष्ट्र सरकार कहीं ना कहीं उसमें झोल करेगी, स्थिति बिगाड़ेगी, या फिर वो सबूत इस तरीके नहीं जो उसके पास नहीं है, महाराष्ट्र सरकार के पास अगर सबूत हैं कुछ तो अब तक गिरफ्तार क्यों नहीं कर पाई, ये बड़ी बड़ा सवाल उठ रहा है।
लेकिन युधिष्ठिर, यहाँ ये बोला गया है कि मुंबई पुलिस और महाविकास अघाड़ी सरकार जो है इस मामले में जांच नहीं कर सकती। अब नौ मार्च को ये पता लगेगा कि सीबीआई इस मामले की जांच करेगी या नहीं करेगी। तो क्या लगता है कि सीबीआई तक ये मामला जाएगा या फिर ये मामला यहाँ ही अटका रहेगा अभी भी?
देखिए, स्थिति तो ऐसी लग रही है जिस तरह सुप्रीम कोर्ट ने कहा है तो अभी हो सकता है, क्योंकि जब महाराष्ट्र सरकार के एक तरीके से याचिका को उस पर सुनवाई करते हुए नौ मार्च तक सुनवाई टाली है, तो लग रहा है कि यह मामला कहीं ना कहीं सीबीआई तक जाएगा। अगर सीबीआई तक जाएगा तो ये सच्चाई है कि दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। और इस पूरे मुद्दे में कह सकते हैं, इस पूरे मामले में Parambir Singh से जो मामले जुड़े हुए हैं, जो वसूली कांड का मामला है या कई और मामले हैं, उनमें कहीं ना कहीं उद्धव सरकार के कई नेता मंत्री फंसे हुए हैं और इसकी आंच उन तक जाएगी।
चलिए, ज़्यादा जानकारी के लिए मेरे साथ जुड़ रहे हैं अरुण जी। अरुण जी, जिस तरह से अब ये सुप्रीम कोर्ट का फैसला यहाँ सामने आया है, तो क्या इसके बाद Parambir Singh को पूरी तरह से राहत मिलेगी? क्या उन पर जो आरोप लगे हैं, क्या वो इन आरोपों से बच पाएंगे?
देखिए, मैं पूरे केस को आपको बता दूं, इस पूरे मामले की शुरुआत होती है मार्च दो हज़ार इक्कीस में। मार्च दो हज़ार इक्कीस में मुकेश अंबानी के घर एंटीलिया के सामने एक स्कॉर्पियो में कुछ विस्फोटक मिलते हैं। उसके बाद उद्धव सरकार Parambir Singh को मुंबई पुलिस कमिश्नर के पद से हटाकर डी जी होमगार्ड बना देती है। उसके बाद एक चिट्ठी लिखते हैं Parambir Singh कि साहब, कई तरह के अवैध वसूली चल रहे हैं मुंबई में, महाराष्ट्र में, जिसे लेकर पूरे सियासत में गर्मी आ गई। उद्धव सरकार गिरफ्तार करने पर तुल गई Parambir Singh को। कारण यह था कि उन्होंने उद्धव सरकार की पोल पट्टी खोलकर रख दी कि साहब, यहां तो आप अवैध वसूली कर रहे हैं, आप खुद ही सरकार नहीं गुंडा बने हुए हैं। उसके बाद अब सबसे जो बड़ी चीज सामने आई वो ये है कि उसके बाद इनकी गिरफ्तारी पर रोक लगाने के लिए इन्होंने सुप्रीम कोर्ट में याचिका दी। नवंबर तक ये फरार थे Parambir Singh. इस मामले में sachin vaze को बलि का बकरा बना दिया गया, उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया, उन पर कई तरह की बातें जो सामने आई। अब नवंबर दो हज़ार इक्कीस के बाद इस मामले में एक नया मोड़ आया। Parambir Singh सुप्रीम कोर्ट पहुंचते हैं, एक याचिका देते हैं कि साहब, महाराष्ट्र सरकार मेरे खिलाफ साजिश के तहत पांच एफ I R करा चुकी है मुंबई और ठाणे में। इन केस की जांच सुप्रीम कोर्ट किसी अन्य एजेंसी को सौंपे, चूंकि मुझे महाराष्ट्र सरकार पर भरोसा नहीं है, इसलिए कि मैंने चिट्ठी लिखी महाराष्ट्र के पूर्व गृह मंत्री anil deshmukh के खिलाफ, उन पर अवैध वसूली, जबरन वसूली का आरोप लगाया और इस वजह से मुझे प्रताड़ित किया जा रहा है। सुप्रीम कोर्ट ने उस वक्त परमबीर की गिरफ्तारी पर रोक लगा दी। महाराष्ट्र सरकार ने Parambir Singh को निलंबित कर दिया। लेकिन अब सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला आया वो सीधे तौर पर कहा गया कि महाराष्ट्र सरकार जो पांच केस की जांच कर रही थी मुंबई और ठाणे में, वो जांच अब नहीं करेगी। नौ मार्च तक सारे जांच पर रोक लगा दी जाए।
लेकिन
नौ मार्च के बाद हम फैसला देंगे कि इस मामले में परमबीर के केस की जांच सीबीआई करेगी या महाराष्ट्र सरकार करेगी या किसी अन्य एजेंसी को दिया जाएगा।
लेकिन जिस तरह से हम बार बार देखते आए हैं अरुण जी, अघाड़ी सरकार के ही नेता संजय राउत हर बार किसी ना किसी मामले पर अपनी बयानबाजी करते हैं, तो क्या इस बार भी महाविकास अघाड़ी सरकार या फिर उद्धव ठाकरे की पार्टी की ओर से कोई बयानबाजी सामने आएगी सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले पर?
देखिए, सुप्रीम कोर्ट का यह फैसला उद्धव सरकार के लिए, एन सी पी के लिए, शिवसेना के लिए, कांग्रेस के लिए और पूरे महाराष्ट्र सरकार के लिए एक बड़ा झटका है। एन सी पी के नेता हैं anil deshmukh, उद्धव सरकार में गृह मंत्री रह चुके हैं। इस अवैध वसूली के आरोप के बाद उन्हें इस्तीफा देना पड़ा था। sachin vaze ने जिस तरह से बयान दिए हैं कि बड़े लोगों के कहने पर, मंत्रालय के बड़े लोगों के कहने पर मैंने डेढ़ से दो सौ करोड़ रुपए की वसूली की थी, ये बड़ी खबर थी अपने आप में उस वक्त, और आज ये बड़ी खबर है कि नहीं, सुप्रीम कोर्ट भी इस चीज़ को समझ रहा है। सुप्रीम कोर्ट की यहाँ टिप्पणी मैं आपको बता दूं, सुप्रीम कोर्ट ने इस पूरे मामले पर कहा कि यह बेहद ही गंभीर मामला है, जितना सरल इसे समझ रहे हैं उतना सरल नहीं है। अगर ऐसे मामले आते रहे तो लोगों का पुलिस पर से, नेता पर से, जनप्रतिनिधि पर से विश्वास उठ जाएगा, जो संवैधानिक खतरा पैदा कर सकता है। सुप्रीम कोर्ट की यह बड़ी टिप्पणी टिप्पणी है महाराष्ट्र सरकार के लिए, उद्धव ठाकरे के लिए, संजय राउत के लिए, जो संजय राउत हर रोज बयान देते हैं कि हमारी सरकार दूध की धुली हुई है, हमारे सी एम साहब बिल्कुल माने शिव सैनिक हैं, लेकिन वही उद्धव सरकार बार बार एक उस आरोपी को बचाने के लिए Supreme Court, C B I, high court, lower court हर जगह खड़ी हो जाती है जिस पर करोड़ों के वसूली के आरोप हैं। मुंबई के रेस्तरां, मुंबई के होटल से करोड़ों रुपए के की वसूली की गई जब गृह मंत्री हुआ करते थे anil deshmukh. और एक बात जो सबसे बड़ी बात है इसमें, वो मैं आपको बता दूं कि सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले के बाद जो फैसला उसने दिया है, जो टिप्पणी उसने की है, इससे स्पष्ट तौर पर झलकता है कि नौ मार्च के बाद यह मामला सीबीआई को शायद सौंप दिया जाए। कारण यह है कि Parambir Singh ने अपनी याचिका में सीधे तौर पर कहा है कि मुझे महाराष्ट्र सरकार, महाराष्ट्र पुलिस पर कोई भरोसा नहीं है, जिस पर सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि यदि पुलिस का एक सर्वोच्च अधिकारी पुलिस पर ही भरोसा नहीं कर रहा है तो फिर यह स्थिति गंभीर है, और ऐसे ऐसी स्थिति में यह मामला किसी और को डेफिनेटली सौंपा जा सकता है। कारण यह है कि यह पूरे संवैधानिक स्तर पर एक सवाल पैदा करता है।
तो जैसा कि हमने अभी अरुण जी, युधिष्ठिर मेरे सहयोगी मेरे साथ थे, हमने इन लोगों से जाना कि सुप्रीम कोर्ट की ओर से Parambir Singh को बड़ी राहत दी गई है। maha viaks aghadi सरकार और मुंबई पुलिस के लिए ये एक बड़ा झटका है। नौ मार्च को इस केस में अगली सुनवाई होगी और कहा यही जा रहा है कि पूरी उम्मीद है कि इस मामले को सीबीआई को सौंपा जाएगा। लेकिन सबसे बड़ी बात मैं आपको बता दूं कि अगर ये मामला सीबीआई तक पहुंचता है तो maha viaks aghadi सरकार और मुंबई पुलिस को लेकर इसमें कई खुलासे होने की उम्मीद पूरी जताई जा रही है। कैमरा पर्सन रवि के साथ मैं अंशिका, Capital TV.
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।